दोस्तों vishal online classes में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं, आज यानी कि सत्रह जून दो हज़ार अठारह को Father's Day के रूप में मनाया जाता है, यानी कि हर साल जून के महीने में जो है Father's Day को मनाया जाता है। तो दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं, बच्चों के जीवन में पिता का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। पापा का प्यार बच्चों के लिए जीवन भर में खुशियों से भरा होता है। पापा के प्यार के सम्मान के लिए Father's Day को विश्व के विभिन्न हिस्सों में मनाया जाता है। तो क्या कभी दोस्तों आपने सोचा है Father's Day को क्यों मनाया जाता है? आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। इसकी पूरी कहानी हम जानेंगे कि Father's Day को क्यों मनाया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करके नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करके इसके बराबर में बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना है। तो दोस्तों Father's Day हर वर्ष जून के तीसरे रविवार को भारत सहित विश्व के अन्य देशों में भी मनाया जाता है। माना जाता है Father's Day सबसे पहले जून उन्नीस उन्नीस सौ दस में वॉशिंगटन में मनाया गया था, लेकिन इस दिवस की आधिकारिक मान्यता मिलने में कुछ वर्ष गुजर गए। Father's Day को आधिकारिक मान्यता उन्नीस सौ बहत्तर में ही मिल गई थी। Father's Day पर एक पिता के सम्मान के लिए यूनाइटेड स्टेट्स में छुट्टी की घोषणा भी की गई है। पिता के सम्मान के लिए ये एक खुशी की घड़ी है। अगर हम Father's Day के इतिहास की बात करें तो यहाँ पर इससे दो कहानी जो जुड़ी हुई है। अगर हम पहली कहानी की बात करें तो ये कहानी सोनोरा स्मार्ट डोड से प्रेरित है, जिस जिन्होंने Father's Day मनाने की सोची। ये बात उन्नीस सौ नौ की है। एक बार सोनेरो स्मार्ट चर्च में मदर्स डे का उपदेश सुन रही थी। उन्होंने महसूस किया कि माँ को ही सम्मान और तारीफें मिलती हैं, लेकिन पिता के लिए ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, जबकि पिता भी माँ की तरह ही सम्मान और तारीफ के हकदार हैं। सोनेरा के पिता विलियम्स जैक्सन स्मार्ट, जो एक किसान परिवार के लिए कठिन परिश्रम करते थे। सोनेरो सहित विलियम्स के छह बच्चे थे। जब सोनेरो का जन्म हुआ उसी समय सोनोरा की मां की मृत्यु हो गई। मां के गुजरने के बाद छह बच्चों की जिम्मेदारी पिता पर ही आ गई। पिता ने मेहनत कर सभी का पालन पोषण किया। सोनेरो के पिता अपने बच्चों के लिए वो सब कुछ करते जिनसे उनके बच्चे खुश हों और उन्हें किसी भी तरह की परेशानी न हो। सोनोरा इस प्यार की खातिर ही सोचने लगे कि माँ की तरह ही पिता भी सम्मान के हकदार हैं और उसके लिए मदर्स डे की तरह Father's Day जैसा भी दिन होना चाहिए। इस दिन को मनाने के लिए पाँच जून को पिता के जन्म दिवस पर Father's Day मनाने का प्रस्ताव दिया, लेकिन कुछ समय बाद इस दिन को बदल जून के तीसरे रविवार को मनाना जारी किया। अगर हम दूसरी कहानी की बात करें तो ये अमेरिका से प्रेरित है, जहां अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया पाँच जुलाई उन्नीस सौ आठ को ग्रेस गोल्डन क्लाइटोन के प्रयत्न से चर्च में पिताओं को सम्मान देने का आयोजन किया गया। ये विचार इसलिए आया, एक भयानक खान विस्फोट में तीन सौ इकसठ लोगों की जान गई थी, इसलिए इनके प्रति होने वाले प्रेम की खातिर इस दिन का आयोजन किया गया, लेकिन यह उत्सव एक छुट्टी में तब्दील न हो सका। ये दोनों ही कहानियां हमें प्रेरित करती हैं कि पिता का दर्जा भी बहुत ज्यादा ऊंचा होता है। पिता के बिना जीवन की कल्पना करना मुश्किल है। पिता का प्रेम पत्नी अन्य मोह रखने वाली चीजों से कहीं आगे है। हम जीवन में कितने आगे बढ़ जाएं, कितने भी सफल हो क्यों ना हो जाए, लेकिन पिता के आगे हमेशा बच्चे ही रहेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और इसको शेयर जरूर करें। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you for watching.